Hello everyone, Werner's coordination theory के बाद आज हम पढ़ेंगे isomerism के बाद, ठीक है। isomerism में हम देखेंगे कि जैसे कि हमको पता है कि isomerism क्या है, formula सेम रहता है लेकिन इसका structure डिफरेंट होता है, ठीक है ना। तो formula सेम है, formula क्या रहता है, सेम रहता है, लेकिन क्या-क्या डिफर करते हैं, डिफरेंट structure होता है, वो structure का हम्म, डिफरेंट structure, physical properties भी डिफरेंट आता है, physical properties, ठीक है, chemical properties, लेकिन क्या सेम रहेगा, सेम formula, लेकिन जो कंपाउंड्स उस formula से जनरेट होंगे उनका ये सब, आ, आ, structure डिफरेंट हो जाएगा, physical properties, chemical properties, ये सब कुछ डिफर करेगा कंपाउंड से कंपाउंड, ठीक है। और फिर हम चलेंगे इसका क्लासिफिकेशन क्या है। कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में जो हमारा, आ, टाइप ऑफ isomerism है वो दो प्रकार के हैं, ठीक है। फर्स्ट आता है हमारा स्ट्रक्चरल और, स्ट्रक्चरल और कॉन्स्टिट्यूशनल isomerism, कॉन्स्टिट्यूशनल isomerism, और फिर एक आता है स्टेरियो isomerism. ये जो स्टेरियो isomerism है, ये स्टेरियो isomerism फिर दो बार, क्लासिफिक-, फिर क्लासिफिकेशन हो जाएगा। एक है ज्योमेट्रिकल isomerism, ठीक है, और फिर एक है ऑप्टिकल isomerism, ठीक है। आज हम डिस्कशन करेंगे ये जो structural isomerism है, ठीक है, स्ट्रक्चरल और कॉन्स्टिट्यूशनल isomerism बारे, के बाद, ठीक है। ये जो, अ, structural isomerism है, इसका फिर क्या क्लासिफिकेशन है, कैसे है, हर एक का एग्जाम्पल हम लेंगे और इसको डिस्कशन करेंगे। और ये है आपका स्ट्रक्चरल, structural isomerism, ठीक है। एक के बाद एक हम देखेंगे। इधर formula तो सेम रहेगा, structure में डिफर करेंगे, ठीक है। और structure के, structure में डिफर होने से क्या-क्या हमको structural isomerism मिलता है, एक के बाद एक हम डिस्कशन करेंगे, ठीक है। First one your, hmm, conformational isomerism.
conformational isomerism. इसमें क्या होता है? Conformational isomerism में हम देखेंगे कि कैसे हम्म, सेम formula रहेगा, हाँ, दो कॉम्प्लेक्स का सेम formula रहेगा, लेकिन structure डिफर हो जाएगा। ये directly comes from the name of the isomerism that is called structural isomerism. ठीक है, ये जो structural isomerism है, structure कैसे डिफर करता है, जैसे कि मैं ले सकता हूं एक, अ, सिक्स कोऑर्डिनेटेड एग्जांपल मैं ले, अ, ले रहा हूं six coordinated, uh, nickel complex, six coordinated, six coordinated क्या रे, आ, निकेल कॉम्प्लेक्स। ठीक है, जैसे कि एग्जांपल हम ले सकते हैं निकेल का, हाँ, रहता है प्लस टू चार्ज और इसका लिगैंड जो है वो हम्म, ट्राइडेंटेड लिगैंड होता है, तो फिर वो बनता है, ठीक है, आ, P C two H five, हाँ, फॉस्फीन का सब्सटीट्यूएंट्स बनते हैं ये C C six H five phenyl है, दो फिनाइल, फॉस्फीन का formula क्या है पी एच थ्री, ये तीन हाइड्रोजन के जगह है एक इथाइल, फिर क्या रे एक इथाइल और दो फिनाइल सब्सटीट्यूएंट है, हैं, एक इथाइल दो फिनाइल सब्सटीट्यूएंट है। तो ये जो लिगैंड है ये फॉस्फीन का डेरिवेटिव है, इसीलिए ये है एक कॉम्प्लेक्स। ठीक है, इसका फिर दो बाहर रहता है ब्रोमीन। ठीक है, ये जो कॉम्प्लेक्स है इसको हम इसीलिए conformational isomerism बोलते हैं क्योंकि ये दो प्रकार का structure देता है, एक है टेट्राहेड्रल, एक है टेट्राहेड्रल, इसका प्रॉपर्टी, अ, डिफरेंट है, इसका कलर डिफरेंट है, और एक है स्क्वायर प्लानर। हो गया ना structure डिफरेंट, तो इसलिए इसको हम बोलते हैं क्या रे, सिक्स कोऑर्डिनेटेड कॉम्प्लेक्स और conformational isomerism. कंफर्मेशन में चेंज हो गया और हमको डिफरेंट structure मिल गया, इसलिए इसको बोलते हैं conformational isomerism. और फिर सेकंड को आएंगे, ये आता है ionisationisomerism. क्या रे, ionisationisomerism. ठीक है, ionisationisomerism में क्या होता है, समान तो formula रहेगा लेकिन इसका आयंस हमको डिफरेंट मिलेगा। ठीक है, कैसे एग्जांपल लेंगे और डायरेक्टली डिस्कशन करेंगे। ठीक है, मैं लिखता हूं पहले वाला कोबाल्ट का एक कंपाउंड, कॉम्प्लेक्स सी ओ एन एच थ्री, ठीक है, होल थ्री एस ओ फोर, और बाहर रख लेते हैं ब्रोमीन। जैसे कि ब्रोमीन बाहर है तो ये ब्रोमाइड होके हमको मिलेगा। हमको पता है कि coordination sphere का बाहर जो है वो आयन होके सॉल्यूशन को आता है। लेकिन वही formula वाला और एक कंपाउंड जिसमें हम अब का-, क्या करेंगे, ब्रोमीन, अ, अंदर रहेगा, सी ओ, हाँ, एन एच थ्री होल थ्री, ये न्यूट्रल लिगांड है, लिगांड है, उसको उधर ही रहने दो और ब्रोमीन को अंदर ले आओ और बाहर ले आओ सल्फेट। तो यानी इसका मतलब ये हुआ कि सल्फेट ही इधर आयन मिलेगा हमको, ब्रोमाइड नहीं मिलेगा। तो फर्स्ट वाला कंपाउंड जो इधर है कम, कॉम्प्लेक्स वन एंड इधर कॉम्प्लेक्स टू, ये कॉम्प्लेक्स टू में आयन मिलेगा हमको सल्फेट, लेकिन कॉम्प्लेक्स वन में आयन मिल रहा है, अ, ब्रोमाइड, लेकिन formula समान है। ऐसे दो कंपाउंड जिसका formula समान है लेकिन आयोनाइजिंग पैटर्न डिफरेंट है, इसको बोलते हैं ionisationisomerism. थर्ड हम लेंगे, थर्ड आता है hydration isomerism, जिसमें, हैं, वाटर का नंबर में डिफर करेगा। कुछ वाटर कभी लिगांड बन जाएंगे और कि-, कुछ वाटर, वाटर ऑफ हाइड्रेशन के तरह रहेंगे जो हमको देंगे hydration isomerism. ये hydration isomerism में क्या होता है रे बाबा, hydration isomerism में हम देखेंगे कि, अ, एग्जाम्पल लेंगे और, अ, पूरा डिस्कशन करेंगे डायरेक्टली। क्रोमीन, क्रोमियम का हम कॉम्प्लेक्स लेते हैं, क्रोमियम एच टू ओ, हाँ, होल सिक्स, ठीक है, और बाहर रहता है तीन क्लोरीन, आ, जैसे कि क्लोराइड ओ देंगे। और एक कंपाउंड में ले लेता हूं, वाटर को बाहर ले आऊंगा और क्लोरीन को अंदर ले लूंगा, जो हमको दे देगा क्रोमियम, ठीक है। अभी एच टू ओ का होल फाइव में ले रहा हूं, पांच वाटर लिगांड के तरह है, एक क्लोरीन अंदर ले लेते हैं, बाहर दो क्लोरीन है और एक वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन है। समान formula है, लेकिन उधर छह के छह, पूरा छह के छह जो, अ, वाटर है वो लिगांड के तरह है, लेकिन इधर पांच है और एक वाटर, वाटर ऑफ हाइड्रेशन के तरह है। ऐसे दो कंपाउंड में वाटर का लिगांड फॉर्म और वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन में जब डिफरेंट होता है उसको बोलते हैं हम hydration isomerism. फिर लेते हैं हम, आ, The number four, number four में आता है, अ, linkage isomerism. और ये जो linkage isomerism है, ये linkage isomerism में, अ, अ, linkage isomerism हम कब देखते हैं? अ, जब हमको, अ, क्या बोलते हैं, एम्बिडेंटेड लिगांड, क्या, क्या चाहिए हमको, एम्बिडेंटेड लिगांड हम डिस्कशन कर चुके हैं। इसके बाद आ, आ, ये जो एम्बिडेंटेड लिगांड है कैसे बनता है, मोनोडें-, मोनोडेंटेड लिगांड, जैसे कि मैं बोलूंगा सी एन माइनस और बोलूंगा N O two minus. C N minus और एन ओ टू माइनस में क्या, आ, सिमिलरिटीज है? ये भी यूनिडेंटेड लिगांड है, ये भी यूनिडेंटेड लिगांड है, ठीक है, यूनिडेंटेड लिगांड। यूनिडेंटेड लिगांड होने से क्या होता है, ए, एक ही डोनर एटम से वो बॉन्ड करेंगे, लेकिन ये जो लिगांड है इसमें डोनर एटम दो हैं, यानी ये जो कार्बन को लेके भी ये बॉन्ड कर सकता है या फिर नाइट्रोजन एटम को लेके भी कोऑर्डिनेट बॉन्ड कर सकता है। ठीक उसी तरह नाइट्रेट में नाइट्रोजन को लेके भी बॉन्ड कर सकता है और फिर ऑक्सीजन को लेके भी बॉन्ड कर सकता है। लेकिन अगर नाइट्रोजन के साथ बॉन्ड करता है तो ऑक्सीजन के साथ नहीं करेगा, अगर अस-, ऑक्सीजन के साथ कोऑर्डिनेट बॉन्ड करता है तो नाइट्रोजन के साथ नहीं करेगा। इसलिए इसको यूनिडेंटेड बोलते हैं। यूनिडेंटेड लिगांड में more than one donor atom है, इसलिए इसको हम बोलते हैं एम्बिडेंटेड लिगांड। अब हम दो कंपाउंड लेंगे, दो कॉम्प्लेक्स लेंगे जिसमें एक एम्बिडेंटेड लिगांड का कोई एक एटम अगर बॉन्ड करता हो दूसरा एक कॉम्प्लेक्स में, दूसरा कॉम्प्लेक्स में जो हम ले रहे हैं आइसोमर के तरह, उसमें दूसरा एक एटम बॉन्ड करेगा उसी ही, अ, अ, लिगांड का। एग्जाम्पल लेते हैं और देखते हैं, ठीक है। हम देखेंगे इसका, अ, कोबाल्ट का कॉम्प्लेक्स ले लेंगे, सीओ, ठीक है, CO N H three whole five O N O, जैसे कि हमको पता है नाइट्रिटो ओ करके हम बोलते हैं इसको, ओ एन ओ, ये एक कॉम्प्लेक्स बनता है, चार्ज जिसका टू प्लस है, एंड इसका आइसोमर हम ले लेंगे, हाँ सी ओ, वही N H three whole five, इसमें कोई, अ, चेंज नहीं है, बस इधर नाइट्रिटो एन, ठीक है, इधर नाइट्रोजन कोऑर्डिनेट बॉन्ड करता है कोबाल्ट के साथ, लेकिन इधर कौन करता है, इधर ऑक्सीजन बॉन्ड करता है, लेकिन इधर नाइट्रोजन बॉन्ड करता है, इस सॉरी नाइट्रोजन बॉन्ड करता है, इसलिए इसको हम बोलते हैं एम्बिडेंट लिगांड। समान formula है, लेकिन जो एम्बिडेंट लिगांड है कोऑर्डिनेटिंग एटम का चेंज हो जाता है, समान formula रहता है, इसको बोलते हैं linkage isomerism, क्योंकि ये जो एम्बिडेंटेड लिगांड का, लिगेंड, लिगांड का किस आ, आ, you know atom के साथ लिंकेज हो रहा है, इसलिए बोलते हैं linkage isomerism. So fifth one comes here, fifth one है Coordination isomerism. इधर दो कोऑर्डिनेशन स्फीयर वाला coordination isomerism, इसमें क्या होता है, क्या रिक्वायरमेंट है? डबल कोऑर्डिनेशन स्फीयर वाला, जैसे कि हम नेमिंग कर रहे थे डबल कोऑर्डिनेशन स्फीयर का, डबल कोऑर्डिनेशन स्फीयर होने से हाँ ये डबल कोऑर्डिनेशन स्फीयर का एक काटायनिक रहेगा, हाँ, और फिर एक अनायनिक रहेगा। काटायनिक और अनायनिक डबल कोऑर्डिनेशन स्फीयर रहेंगे और डबल कोऑर्डिनेशन स्फीयर में लिगैंड का एक्सचेंज हो जाएगा और हम बोल सकते हैं आ, आ, मेटल एटम का एक्सचेंज हो जाएगा, formula समान रहेगा, इसको हम बोलेंगे coordination isomerism. जैसे कि हम एग्जांपल ले सकते हैं C O N H three whole six, random distribution of ligand हम बोल सकते हैं C O N H three whole six, और इसका अनायनिक कोऑर्डिनेशन स्फीयर इसके साथ जो मिलके कॉम्प्लेक्स तैयार कर रहा है वो है C R C N whole six. इसका जो आइसोमर हम लेंगे वही, लेकिन इधर एक्सचेंज कर लेंगे मेटल एटम को, इधर ले लेंगे क्रोमियम, हम्म, जो कि अमोनिया के साथ बॉन्ड करेगा, एंड इसका अनायन, अनायनिक, अनायनिक कोऑर्डिनेशन स्फीयर बनेगा क्या रे वो क्रोमियम, तो मतलब इधर कोबाल्ट आ जाएगा सी एन होल सिक्स। ठीक है, तो ये इसमें क्या चेंज है? चेंज ये है फर्स्ट वाला कॉम्प्लेक्स में ये है कॉम्प्लेक्स वन, ये वाला, हाँ, ये वाला कॉम्प्लेक्स है वन और ये है दूसरा कॉम्प्लेक्स टू। ठीक है, ये कॉम्प्लेक्स वन में left hand side coordination sphere, cationic coordination sphere में कोबाल्ट है, जिसमें कोबाल्ट के साथ अमोनिया कोऑर्डिनेट कर रहे हैं, लेकिन कंपाउंड टू में क्रोमियम के साथ अमोनिया कोऑर्डिनेट कर रहा है। वैसे कोऑर्डिनेशन स्फीयर में लिगांड का रैंडम डिस्ट्रीब्यूशन होने से हम इसको बोलते हैं coordination isomerism. कोऑर्डिनेशन स्फीयर में चेंज होता है इसलिए बोलते हैं coordination isomerism. फिर आता है coordination position isomerism. Coordination position isomerism में रिक्वायरमेंट क्या है, ये आता है coordination position isomerism. Coordination position isomerism, इसमें रिक्वायरमेंट क्या है, इसमें रिक्वायरमेंट है ब्रिजिंग कॉम्प्लेक्स। ब्रिज्ड कॉम्प्लेक्स में जनरली ये हम देखते हैं ब्रिज्ड कॉम्प्लेक्स। ठीक है, ब्रिज कॉम्प्लेक्स में क्या होगा, हम कोऑर्डिनेशन पोजीशन क्यों बोल रहे हैं, पोजीशन में कैसे चेंज हो रहा है कि हम देखेंगे इधर जो प्लेसमेंट है, ठीक है, लिगांड का प्लेसमेंट में चेंज हो जाता है, चेंज इन, चेंज इन प्लेसमेंट और attachment of ligand, change in placement of ligand.
क्या है, एग्जाम्पल ले लेंगे और देखेंगे। एक है एन एच थ्री, ठीक है, होल फोर, इधर है कोबाल्ट, ब्रिजिंग हम बोल रहे हैं मतलब more than one nuclei join करेंगे, इधर ऑक्सीजन के साथ, इधर ऑक्सीजन के साथ, इधर फिर कोबाल्ट और फिर एन एच थ्री होल फोर, इधर दे देंगे क्लोरीन का दो, तो इसलिए चार दो छह, तो इसलिए ये एक कॉम्प्लेक्स बनता है। बाहर है आयन देने वाला, आ, जो प्राइमरी वैलेंसी के साथ सल्फेट। इसका जो हम ले लेंगे, आ, आइसोमर, जिसको हम बोल सकते हैं कोऑर्डिनेशन, आ, पोजीशन isomerism, किसका, अगर इसका, इसको हम बोलेंगे कॉम्प्लेक्स वन, तो कॉम्प्लेक्स टू क्या होना चाहिए, सो that इसको हम बोल सकते हैं coordination पोजीशन isomerism. तो पोजीशन का क्या, आ, चेंज होना है, ये जो क्लोरीन है, ये क्लोरीन का हम डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे फिर, अ, एक बार दो न्यूक्लियस के बीच में। ये जो क्लोरीन है, एक क्लोरीन इधर इसके साथ रखेंगे और दूसरा क्लोरीन इसके साथ रखेंगे, तो इसको हम मिल, मिल जाएगा एन एच थ्री, अ, होल फोर, ठीक है, ये है सी ओ, वही ऑक्सीजन का ब्रिज होगा और इधर भी ऑक्सीजन का ब्रिज होगा कोबाल्ट के साथ, इधर वही एन एच थ्री होल फोर रहेगा, लेकिन इधर दो क्लोरीन नहीं, एक क्लोरीन, एक क्लोरीन इधर रखेंगे, ठीक है, एक क्लोरीन इधर रहेगा और दूसरा क्लोरीन, एक क्लोरीन इधर रहने दो, ठीक है, इधर रहने दो और दूसरा क्लोरीन इधर ले आओ, ये बन जाता है coordination पोजीशन isomerism. बाहर और सल्फेट आयन है उसको अभी लिखना चाहिए, ठीक है। तो इसलिए इसको हम बोलते हैं जो एन एच थ्री है और सी एल माइनस है, हाँ, सी एल माइनस का डिफरेंट पोजीशन है, इसीलिए हम इसको बोलते हैं coordination position isomerism. Coordination sphere के अंदर लिगांड का पोजीशन का चेंज हो रहा है, इसलिए बोल रहे हैं coordination पोजीशन isomerism. फिर आता है ligand isomerism. लिगांड में isomerism हो जाएगा, क्या है, जैसे कि हमको पता है पोजीशन isomerism इसके पहले हम बोल रहे थे, लेकिन इधर लिगांड में क्या आइसोमर है, जो दो कॉम्प्लेक्स हम लेंगे, दो अलग-अलग कॉम्प्लेक्स में, अ, कॉम्प्लेक्स हम लेंगे, formula उसमें समान रहेगा, लेकिन जो लिगांड अटैच होंगे उ-, उनमें हम देखेंगे कैसे isomerism है। कैसे ligand isomerism. This time we are taking ligand isomerism. Okay बाबा, सो ligand isomerism में हम देखेंगे, हाँ, ये लिगांड का आइसोमर कैसे एग्जिस्ट करता है, इसको देखेंगे। हम्म, एग्जाम्पल के तहत हम ले सकते हैं, one two diaminopropane, one two diamino प्रोपेन, जिसको हम लिखते हैं पीएन, जिसको हम लिखते हैं पीएन। इसका structure क्या होता है? प्रोपेन का मतलब क्या हो जाएगा? सी सी सी, किस किस कार्बन के ऊपर दो अमीन ग्रुप है, एक और दो, इधर लगा लो एक एन एच टू और फिर इधर एक एन एच टू, ठीक है, और सब इधर सी एच टू, ये सी एच, ये बन गया सी एच टू, ये हो जाता है वन टू डाइअमीनो प्रोपेन। फिर इसका ये जो ये एक लिगांड होने वाला है क्योंकि यूनिडेंटेड होगा, नाइट्रोजन के ऊपर लोन पेयर है, न्यूट्रल लिगांड है। इसका जो ये लिगांड का जो आइसोमर आ, आता है वो है one three diamino propane, one three di amino propane, ठीक है। तो इसलिए इसको हम लिखेंगे सी सी सी, इधर आ जाता है एन एच टू, एक और तीन कार्बन में दो अमीन ग्रुप रहेंगे, इसलिए ये बन गया C H two, C H two और सी एच टू। इसको हम लिखते हैं, सिंबल देते हैं टी एन, ठीक है, पी एन और टी एन, टी एन। अब हमको ये पूरा क्लियर है, अगर दो कॉम्प्लेक्स हम लेंगे, एक कॉम्प्लेक्स में वन टू डाइअमीनोप्रोपेन लिगांड रहेगा और दूसरा कॉम्प्लेक्स में वन थ्री डाइअमीनोप्रोपेन कॉम्प्लेक्स रहेगा, जिसमें फॉर्मूला तो सेम ही रहेंगे, लेकिन लिगांड में isomerism होने के कारण हम इसको बोलेंगे ligand isomerism. सो नेक्स्ट आएंगे एट, आठ में हम देखेंगे इलेक्ट्रॉनिक isomerism. क्या देखेंगे रे? इलेक्ट्रॉनिक isomerism, ठीक है, ओके। इलेक्ट्रॉनिक isomerism में हम देखेंगे कि ये जो इलेक्ट्रॉनिक isomerism में सेंट्रल मेटल एटम और आयन, सेंट्रल मेटल एटम और आयन एंड लिगांड का, हाँ, लिगांड का किसमें, अ, डिफर रहेगा, अ, डिफरेंस आएगा चार्ज में, चार्ज में डिफरेंस आएगा, ठीक है। एक एग्जांपल ले लेंगे और देखेंगे। आ, एक एग्जांपल ले लेते हैं कोबाल्ट, ठीक है, N H three whole five, cobalt N H three whole five, N O जिसका चार्ज है टू प्लस, लेकिन इधर कोबाल्ट का चार्ज क्या है, नाइट, आ, आ, जो नाइट्रोजोनियम का चार्ज क्या है, ठीक है। ये जो एक पहले वाला कंपाउंड में ये जो एनओ है वो एनओ, एनओ माइनस करके है और कोबाल्ट है, कोबाल्ट का ऑक्सीडेशन स्टेट है थ्री, ठीक है। अमोनिया तो न्यूट्रल लिगांड है। ये एक, अ, कॉम्प्लेक्स है और इसका जो आइसोमर है इसका वही C O N H three, whole five NO, NO, वही, ए, बाई पॉजिटिव कॉम्प्लेक्स, लेकिन इस बार इधर न्यू जो, अ, एनओ है वो न्यूट्रल है, इसका मतलब इसका चार्ज है जीरो, एंड कोबाल्ट का लेकिन इधर है, दो है ऑक्सीडेशन स्टेट। इलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर में मेटल एटम एंड लिगैंड का चेंज हो जा, हो जा रहा है। दो कॉम्प्लेक्स ऐसे हम लेंगे, first one and second one. वैसे कॉम्प्लेक्स में अगर central metal atom and ligand का हम्म, अ, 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 इलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर चेंज हो जा रहा है, ऑक्सीडेशन स्टेट में चेंज हो जा रहा है, बोथ ये याद रहना चाहिए, both central atom and ligands का आ, आ, चार्ज में च-, डिफर आ रहा है, डिफरेंस आ रहा है, तो इसको बोलेंगे हम इलेक्ट्रॉनिक isomerism. ठीक है, फिर आता है नाइन, नाइन में आता है polymerisation isomerism. Polymerisation isomerism, polymerisation isomerism, इसमें क्या होता है, हम दो कंपाउंड लेंगे और देखेंगे। ठीक है, फर्स्ट कंपाउंड ले रहे हैं, अ, C O N H three whole three N O two whole three, ये एक कॉम्प्लेक्स है। फिर इसका जो पॉलीमर सोच के हम लिख रहे हैं ये formula, लेकिन इसका पॉलीमर वो नहीं है, इसलिए पॉलीमराइजेशन, polymerisation isomerism, isomerism को हम ट्रू isomerism करके, अ, नहीं कह सकते हैं। इसका जो आइसोमर है वो है, आ, आपका C O, hmm, N H three whole six, double coordination sphere वाला हम ले रहे हैं, वही कोबाल्ट का, इस बार N O two whole six, N O two whole six. हम देखेंगे तो इधर हम, आ, ये देख, देख पाएँगे कि ये जो है, आ, आ, इधर अमोनिया का फर्स्ट कॉम्प्लेक्स में आ, आ, अमोनिया का लिगांड का नंबर है three, whereas in the second complex ammonia का लिगांड नंबर है सिक्स। इधर लिगांड नंबर था थ्री, इधर लिगांड नंबर है सिक्स, तो पॉलीमर हो जा रहा है ना, इसका टू टाइम्स है, अमोनिया का इधर टू टाइम्स है, इधर भी नाइट्रो का इधर भी टू टाइम्स है। ठीक है, तो इसके लिए इसीलिए ही हम बोलते हैं इसका पॉलीमर होके, लेकिन एक्चुअली कुछ पॉलीमराइजेशन नहीं है, बस कंपाउंड दिखते हैं जैसे कि वो, अ, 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 एक दूसरे का पॉलीमर है, लेकिन, अ, अ, ट्रूली ये नहीं है, दिखता है इसलिए हम बोल देते हैं कि polymerisation isomerism. ठीक है, नाइन, फिर हम देखेंगे, आ, टेन, नंबर टेन, नंबर टेन में क्या आता है रे बाबा, nuclear coordination position isomerism, nuclear coordination पोजीशन isomerism. उधर हम बोल रहे थे coordination isomerism, अभी हम बोलेंगे न्यूक्लियर कोऑर्डिनेशन पोजीशन isomerism. है, न्यूक्लियर कोऑर्डिनेशन, अ, पहले हम देख ले, देख लेंगे न्यूक्लियर कोऑर्डिनेशन पोजीशन isomerism, फिर जा चलेंगे एक बात। हाँ, न्यूक्लियर coordination पोजीशन isomerism, ठीक है। इसमें क्या होता है, सॉरी बाबा सॉरी, ये हम बोलेंगे, ये लिखेंगे nuclear coordination polymerisation, nuclear coordination polymerisation, polymerisation, ठीक है। टेन नंबर जो आता है वो है न्यूक्लियर कोऑर्डिनेशन पॉलीमराइजेशन, ठीक है। इसमें क्या करेंगे, हैं, जो दो कंपाउंड्स हम लेंगे coordination sphere में जो लिगांड और सेंट्रल मेटल एटम रहेंगे उनका पूरा, आ, पॉलीमराइजेशन हो जाएगा। ये पहले तो खाली polymerisation isomerism था जिसमें हम देख रहे थे ऐसे कि, ए, दो कंपाउंड ले लेंगे और, और हाँ, हम क्लियर हो सकते हैं। C O N H three whole four, C O N H three whole four hydroxido और एक्वा इधर है लिगांड, ठीक है, और इसका ब्रोमीन आउटसाइड में है, ठीक है। और इसका जो, अ, अ, coordination sphere के अंदर जो, आ, यानी, ए, हम देख रहे थे, अ, पॉलीमराइजेशन होने के, अ, जैसे कि पॉलीमराइजेशन हो जा रहा है, वो है सी ओ, सॉरी हम देखेंगे ये जो कोबाल्ट इधर कितना है, एक है, अभी हम देखेंगे दो। अगर दो कोबाल्ट हो जाएगा तो ये ब्रिजिंग लिगांड का जरूरी है, अभी पॉलीन्यूक्लियर कॉम्प्लेक्स हो जाएगा। ये कोबाल्ट को दो हाइड्रोक्सीडो लिगांड आके कोऑर्डिनेट करेंगे, एक प्लेन, अ, कॉम्प्लेक्स है, दूसरा ब्रिजिंग कॉम्प्लेक्स है। इधर OH का नंबर एक था लेकिन इधर हो गया दो, इधर अमोनिया का नंबर था फोर और इधर हो जाएगा एट। कैसे, एक, आ, एक कोबाल्ट के साथ चार कोबाल्ट, सॉरी चार अमोनिया, फिर दूसरा कोबाल्ट के साथ, फिर दूसरा कोबाल्ट के साथ चार अमोनिया, तो फर्स्ट कॉम्प्लेक्स में चार और दूसरा कॉम्प्लेक्स में आठ आ जाएँगे, ठीक है, ओके। ये बन गया आपका क्या रे, हाँ, coordination sphere के अंदर जो है उसका पॉलीमराइजेशन। फिर वाटर को बाहर ले लेंगे, इधर बन जाएगा, इधर था कितना ब्रोमीन, दो, इधर है ब्रोमीन का चार, फिर पॉलीमराइजेशन हो गया और वाटर बाहर चला गया, वो है टू एच टू ओ, क्योंकि इसका पॉलीमराइजेशन हो रहा है, इधर वाटर एक है, इधर दो है, इसलिए न्यूक्लियर coordination polymerisation isomerism. फिर चलेंगे द इलेवेंथ, इलेवेंथ में आता है बाबा वैलेंस isomerism, इधर आता है वैलेंस isomerism, वैलेंस, ठीक है, isomerism. वैलेंस isomerism में क्या हो रहा है बाबा, हम देखेंगे दो ऐसे कंपाउंड, वही ब्रिजिंग कॉम्प्लेक्स हम लेंगे, पॉलीन्यूक्लियर कॉम्प्लेक्स। इधर, इधर रिक्वायरमेंट क्या है, रिक्वायरमेंट है पॉलीन्यूक्लियर कॉम्प्लेक्स में, ये हम देख पाएंगे पॉलीन्यूक्लियर कॉम्प्लेक्स। सो अभी हम क्या करेंगे, है, पूरा का पूरा एग्जाम्पल ले लेंगे और देखेंगे कि कैसे हैं वैलेंस क्यों हम बोल रहे हैं। पहले वाला कॉम्प्लेक्स पॉलीन्यूक्लियर का मतलब ये सिमेट्रिक बाइडेंटेड लिगैंड इथाइलिन डायमीन, जिसका दो है नंबर, वो कोऑर्डिनेट कर रहे हैं कोबाल्ट के साथ। कोबाल्ट के साथ दो पॉलीन्यूक्लियर मतलब इधर दो, अ, को-, कोबाल्ट सेंट्रल एटम है जिसको ब्रिज कर रहे हैं, एक है O2 इधर और फिर एक है NH2, ठीक है, और जो CO इधर है इसके साथ अगेन दो इथाइलिन डायमीन बंड कर रहे हैं। अंदर कितना है, सॉरी बाहर कितना है coordination sphere, हैलोजन, इधर हम ले, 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 ले सकते हैं एनी यूनिनेगेटिव आयन, जैसे कि Cl माइनस चार है, ठीक है। इसका वैलेंस मतलब क्या होता है इसका हम देखेंगे। इधर जो ये जो X है, ठीक है, कितना है, चार है, इनमें से एक यूनिडेंटेड, अ, नेगेटिव, आ, आ, जो, अ, आयन है प्राइमरी वैलेंसी में, इसको हम आके इधर आइसोमर बना, बना लेंगे, एक हाइड्रोजन को, अ, बाहर ले आएंगे, ये हमको दे देगा अभी, हम्म, ई एन होल टू, इसका isomerism, आइसोमर हम लिख रहे हैं सी ओ, इधर ओ टू, इधर लेकिन हम लिखेंगे हम्म, एन एच एच एक्स, ठीक है, और C O E N whole two, और बाहर इधर चार था, इधर बाहर कितना रहेगा एक्स थ्री, ठीक है। तो इसलिए हम ये, हम, आ, इसको बोलते हैं पॉलीन्यूक्लियर कॉम्प्लेक्स में होने वाला वैलेंस isomerism, ठीक है। इसीलिए वैलेंसी इधर कितना, आ, प्राइमरी वैलेंसी था, चार था, क्योंकि कोऑर्डिनेशन स्फीयर के बाहर जो रहेगा वो बन जाएगा प्राइमरी वैलेंसी, वो आयोनाइज करेंगे। लेकिन इधर कितना, अ, एक्स हमको मिलेगा, 3 मिलेगा, X, X minus, X minus and X minus. लेकिन फर्स्ट वाला जो कॉम्प्लेक्स है उधर 4 एक्स, अ, ये है, अ, आपका फर्स्ट वाला कॉम्प्लेक्स, ये है आपका फर्स्ट वाला कॉम्प्लेक्स और ये है दूसरा, ठीक है। तो इसलिए हमको बोलते हैं, इसको बोलते हैं क्या रे, वैलेंस isomerism, ठीक है। ओके बाबा, thank you so much, uh, uh, for the patience, uh, and watch, uh, whole of the video, and I hope, uh, you will enjoy this video and suggest me to improve what, uh, I can do better for you. Uh, meet you in another class. Uh, I would like you to subscribe and share my videos. Thank you so much. Thank you.